नमस्कार बच्चों मेरा नाम निर्मलकुमार गुपता मेरे साथ हैं सुशिला चोधरी बच्चों आज के वीडियो में हम कक्षा दस्की हिंदी विशे की पाठ्य पुष्तक क्षितिच के गद्य खंड के अध्याई तेरा का भाग एक पड़ेंगे लेखक हैं सर्विश और दयाल सक्षेना अध्याई का नाम मानविय करोना की दिव्य चमक शुरू करें बच्चों लेखक परिचे इनका जन्म सन 1927 में हुआ जन्म स्थान बस्ती जिला है जो उत्तर प्रदेश में है इलाबाद विश्विद्याले से शिक्षा ग्रहन करने के बाद इन्होंने अध्यापक का कारे किया तथा आकाश्वाणी में साहेक निर्माता का कारे भी किया इन्होंने पराग नामक पत्रिका का संपाधन किया सन 1983 में इनका आक्ष्मिक निधन हो गया पाटका सार बच्चों इस संस्वरण में लेकक ने फादर बुलके केश नहेपूर्ण व्यक्तित्व पर प्रकास डाला है फादर बुलके की मृत्यू गैंगरीन नामक बिमारी से हुई थी फादर जीवन भर लोगों को स्नेह बाड़ते रहे फिर भी उन्हें गैंगरीन जैसी बिमारी हुई बच्चों फादर बुलके हमेशा सफेद लंबा चोगा पहनते थे सदा अन्य लोगों पर प्रेम बरसाते रहते थे लेखक लगभग 35 वर्ष फादर के साथ रहे फादर परिमल नामक संस्था के सदश्य थे तथा संस्थका की बैटकों में भाग लेते थे फादर प्राय इलहबाद की शड़कों पर साइकिल चलाते रहते थे फादर मूल थे बेल्जियम के निवासी थे उनके घर में उनकी माँ पिता दो भाई तथा एक बहिंती भारत आने के बाद वे दो तीन बार ही बेल्जियम गए थे सन्यासी बनने के प्रशन पर वे इतना ही कहते थे कि यह प्रभू की इच्छाती यह इंजियनिरिंग के अंतिम वर्ष की पढ़ाई के दोरान सन्यासी बने इसके पश्चात वे भारत आ गए फादर को हिंदी बासा से बहुत प्रेम था भारत आने के बाद फादर ने पादरियों के साथ धर्म की शिक्षा लिए इन्होंने दारजी लिंग कॉलकाता तता इलाबाद में शिक्षा ग्रहन की रामकता उत्पत्ती और विकास पर शोध पत्र प्रस्तुत किया इन्होंने बाइबिल का हिंदी अनुवात किया फादर बुलके हर व्यक्ति के सुख दुख में साथ रहते थे दिल्ली में बिमारी के कारण 18 अगस्त 1922 को उनकी मृत्ति हो गई उनकी मृत्ति उपर लेखक को बहुत दुख हुआ लेखक ने फादर बुलके को मानविय करणा की दिव्य चमक बताते हुए उनके व्यक्तित्तों पर प्रकाश डाला है इस अध्याय में उन्होंने फादर बुलके का जीवन वर्णन किया है बच्चों ये था इस अध्याय का सार इसे आप वीडियो में बार बार देखें समझें और याद करें धन्यवाद